प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा परियोजना की पहली इकाई देश को समर्पित करेंगे। इस कार्यक्रम में तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जयललिता भी मौजूद होंगी। भारत और रूस कई वर्षों से परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा की पहली इकाई पहले से ही चल रही है। इसे दक्षिणी ग्रिड से जोड़ा गया था और 1000 मेगावाट की पहली इकाई ने 31 दिसंबर 2014 को रात से काम करना शुरू कर दिया था। National Power Corporation of India Tirunelveli के कुडनकुलम में 1000 मेगावाट के दो रूसी रिएक्टर्स स्थापित कर रहा है।